प्रेटिव आट देखने वाले हमारे सभी दर्शकों को हमारा नमशकार आज हम अपको मेथी के पराटे बनाना बताएंगे हमारे स्टाइल में इसके लिए हमें जिंजिजू क्या उशक्रा है वो है मेथी जिसे हमें दू के कट करके रखा हुआ है नमक, जिंजर गालिक पेस्ट, अजवाइन, हरी धनिया, दही, बारिक कटे पूई प्यास, हरी मिर्ची और जीरा यहाँ पर हमने तीन कब आटा लिया है अब हम बनाना शुरू करेंगे सबसे पहले तमाटा आटे में मेथी डाल देंगे इसके बाद हम डालेंगे प्यास हमने एक बड़े से इसकी प्यास लेती इसमें हरी मिर्च अजवाइन जीरा जिंजर गाली पेस्ट हरी धन्या नमक स्वाथ्य अनुसार अब इसे मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे दही दही हम जरत के हिसाब से लेंगे जितनी हमें जरुरत है असे साब से हम थोड़ा थोड़ा दही इसमें यूज करेंगे दो बनाने के लिए हम इसमें दही का इस्तमाल करना है पानी को में यूज करना ही नहीं है अगर आपको लगता है के टोरी दही कम को रहा है तो आप इसमें एक्स्ट्रा दही का भी यूज कर सकते हैं आप अगर दोग कड़ा ही रखना है क्योंकि इसमें हमने मेथी के साथ नमग यूज किया है जो थोड़ी जिससे थोड़ी दिरबाय दाना नरव हो जाएगा अब इसमें थोड़ा से तेल लगा देंगे अच्छी तरह से तेल लगा देंगे और इसे पाच मिनिट के लिए ठक्के रख देंगे पांच मिनिट हो गए है और चेक करनेंगे आटा रेडी हो गया है अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना देंगे इस तरह से अब तवागरम करने के लिए केसाम कर लेंगे अब हम पराता बना शुरू कर रंगे अब हम पराता बना शुरू कर देंगे अब हम पराता बना शुरू कर देंगे अब तेल लाएंगे अब चाहिद इसमें गी का यूज़ भी कर सकते हैं यह और ज्यादा टेस्टी लगेगा इस तरीके से साइड में डाव दीजें और उसके बद इसको तरवे पर चाला तरव हमाईए यह इसे पराठा आपका पूरे साइट से एक बराबर सीख जाएगा मिठीके पराधे में अगर आप तर्मेश की जगह लादमष्ट के यूज़ दना चाहते पहले कर सकते हैं जाए इस पराठा मारा चितरीके सिंदे के तयार हो रहा है अब देख सकते हैं हमारा मेथी पराठा तयार हो चुका है अब आप इसे दही के साथ तमेटो सॉस के साथ या आपके मैं पुज़नाचार के साथ खाये पराण दिजिए